हाय गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप Indian Embassy से O C I apply कैसे कर सकते हैं बच्चे के लिए। अब प्रोसेस तो सबके लिए सेम है, लेकिन जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं वो सबके लिए डिफरेंट डिफरेंट हैं। इस वीडियो में हम सिर्फ बच्चे की O C I के लिए बात करेंगे।
उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे।
तो सबसे पहले हम Indian Embassy ऑफ लिस्बन की वेबसाइट पर जाएंगे। काउंसलर सर्विसेज के नीचे O C I card की ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ सब कुछ लिखा हुआ है लेकिन बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं है। सबसे पहले यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको अपलोड करने हैं, it's mandatory. अगर आप ये डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करते तो आपकी एप्लीकेशन नहीं ली जाती। जितने डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर लिखे हुए हैं इससे काफ़ी ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स वो मांगते हैं और अपलोड भी करने पड़ते हैं। यहाँ पर नंबर दो है जिसमें लिखा हुआ है कि O C I उन बच्चों के लिए जो अठारह साल से नीचे हैं। अगर आपके बच्चे के पास किसी और कंट्री की नेशनैलिटी है या पोर्चुगाल की नेशनैलिटी और पासपोर्ट है और अभी आपको Indian Passport जो है सरेंडर करना पड़ेगा, वो सरेंडर करने के बाद जो आपको एक सरेंडर का सर्टिफिकेट मिलता है वो लेकर ही आप O C I apply कर सकते हैं, उसके बिना O C I apply नहीं होगी। लेकिन अगर आपके बच्चे के पास Indian Passport नहीं था, बिना उसके ही आपके बच्चे को नेशनैलिटी किसी और कंट्री की मिली हुई है, तो आपको उस पासपोर्ट सरेंडर की कोई ऑप्शन नहीं आती और आपको वो करना भी नहीं पड़ता। तो आप डायरेक्टली O C I के लिए जा सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले लिखा हुआ है कि application form signed by both parents. तो एप्लीकेशन फॉर्म पे दोनों पेरेंट्स के साइन होते हैं। अगर बच्चा माइनर है, अठारह साल से नीचे है, तो उसका जो है थंब इम्प्रेशन होता है मेनली लेफ़्ट हैंड का। यहाँ पर जाकर आपको O C I apply करना पड़ता है। लेकिन इससे पहले हम देखेंगे क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए। बच्चे की दो रीसेंट पासपोर्ट फ़ोटोज़ चाहिए five by five M M की। तो यहाँ पर लिखा है विदाउट बॉर्डर। बच्चे का फ्रंटल व्यू चाहिए, बच्चे का हेड और शोल्डर फ़ोटो में आना चाहिए और वाइट या लाइट बैकग्राउंड चाहिए, ग्लासेस नहीं पहनी होनी चाहिए। तो बच्चे के प्रीवियस Indian Passport की कॉपी चाहिए और जो पासपोर्ट सरेंडर करने का सर्टिफिकेट था वो चाहिए।
अभी का जो न्यू पासपोर्ट है इस कंट्री का, उसकी कॉपी चाहिए और कर्ताओं द सीतादाओं की कॉपी चाहिए। Copy of Portuguese birth certificate चाहिए, ट्रांसलेटेड होना चाहिए इंग्लिश में और नोटराइज भी करवाना है, इसको नोटरी करवाना है। बच्चे का जो बर्थ सर्टिफिकेट है आप या तो उसको ट्रांसलेट करवा के नोटरी करवाना पड़ेगा आपको। अगर आपको वो नहीं करना तो आप सिविल रजिस्टरों में जाकर बच्चे का जो इंटरनेशनल सर्टिफिकेट एक निकल निकाल सकते हैं आप, वो आप निकाल सकते हैं। ट्वेंटी यूरोस की फ़ीस होती है। बच्चे के पेरेंट्स की आईडी चाहिए, पासपोर्ट हो सकता है, बच्चे के मदर और फादर दोनों का पासपोर्ट चाहिए। तो ये जो डॉक्यूमेंट है ये आपको इस साइट पर अपलोड भी करने हैं और इसकी कॉपी भी आपको साथ लेकर जानी है। इसके बाद हम देखते हैं कि फॉर्म कैसे फिल करना है। तो सबसे पहले हम O C I registration पर क्लिक करेंगे। उसके बाद क्लिक here to proceed पर क्लिक करेंगे। अगर आप first time O C I apply कर रहे हैं तो न्यू O C I registration पर क्लिक करना है। यहाँ पर भी आपको थोड़ी इन्फॉर्मेशन दी हुई है। <clears throat> यहाँ पर आपको बताया गया है कि ये फॉर्म फिल करने से पहले आपको और क्या क्या चाहिए। बच्चे का जो एक फ़ोटो चाहिए आपको और बच्चे का लेफ़्ट हैंड का थंब इम्प्रेशन चाहिए। तो जो फ़ोटो है सबसे पहले इन्होंने बोला हुआ है कि उसकी हाइट एंड विड्थ कितनी होनी चाहिए। मिनिमम होनी चाहिए दो सौ बाय दो सौ और मैक्सिमम होनी चाहिए पंद्रह सौ बाय पंद्रह सौ। और उसके बाद जो है बच्चे का सिग्नेचर या थंब इम्प्रेशन की फ़ोटो वो होनी चाहिए दो सौ बाय सिक्सटी सेवन या पंद्रह सौ बाय पाँच सौ मैक्सिमम। तो इसके बीच में भी आप रख सकते हैं। ये वन बाय थ्री है, यानी जो विड्थ है वो दो सौ और इसका तीसरा हिस्सा होना चाहिए उसकी हाइट। जैसे ये पंद्रह सौ है, इसके विड्थ और इसका तीसरा हिस्सा जो पाँच सौ बनता है वो इसकी हाइट होनी चाहिए। तो मैं आपको ये भी बताती हूँ कि ये आप ऑनलाइन ख़ुद कैसे कर सकते हैं। अगर आपके पास आपके बच्चे की फ़ोटो आपके कंप्यूटर में है तो आप इजीली कर सकते हैं। अगर नहीं है तो आप अपने फ़ोन में बच्चे की वाइट दीवार के सामने एक फ़ोटो खींच के उसको आप ऑनलाइन ये डायमेंशन में ऐड कर सकते हैं। ये दोनों चीज़ें आपके ये फॉर्म फिल करने से पहले आपके पास होनी चाहिए। तो सबसे पहले हम बच्चे की फ़ोटो और सिग्नेचर रेडी करेंगे, उसके बाद हम फॉर्म फिल करना स्टार्ट करते हैं। तो पहले बच्चे की फ़ोटो लेकर आप इस साइट पर जाकर उसको ये वाले डायमेंशंस दे सकते हैं।
अगर आपका बच्चा बहुत छोटा है तो आप उसको एक वाइट बेडशीट पर लेटाकर उसकी फ़ोटो खींच सकते हैं और इसको बाद में अपने फ़ोन में एडिट कर सकते हैं। और इसको आप पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो में किसी भी फ़ोटोग्राफ़र की शॉप से प्रिंट भी करवा सकते हैं। ये इजी वे है रादर देन बच्चे को शॉप पे लेके जाना। तो अपने फ़ोन में फ़ोटो खींच के आप ये अपलोड भी कर सकते हैं। इसको रीसाइज़ करने के लिए आप pic resize dot com website पर जाकर इसको आप रीसाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप बच्चे की फ़ोटो ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आपको इसे रीसाइज़ करना है। यहाँ पर आपको कस्टम साइज़ चूज़ करना है। फिर आपको विथ जितनी O C I form में बोली गई है उतनी डालनी है। यहाँ पर आपको O C I में रिसाइज़ करने के लिए two hundred by two hundred photo के लिए लिखा हुआ है, तो आप इसको five five hundred by five hundred भी कर सकते हैं। तो आप इसकी विथ फाइव हंड्रेड और हाइट भी फाइव हंड्रेड कर सकते हैं। उसके बाद आप आपको इसे जो इमेज फॉर्मेट है इसको आप पी एन जी में रहने दें। I am done पर क्लिक करना है। ऐसे आपकी फ़ोटो जो है अपलोड करने के लिए राइट फॉर्मेट में और राइट साइज़ में रहेगी। फिर आप इसे यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। सेम चीज़ हमें बच्चे के थंब इम्प्रेशन या सिग्नेचर से करनी है। सिग्नेचर या थंब इम्प्रेशन की आप एक पेपर, प्लेन पेपर पर बच्चे का साइन या थंब इम्प्रेशन लेकर उसकी फ़ोटो खींच लीजिए। फिर उस फ़ोटो को इसी तरह सेम वे में आप अपलोड करके इसको रिसाइज़ कर लीजिए। तो इसका जो साइज़ है वो आपको fifteen hundred by five maximum रखना है, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। मिनिमम आपको two hundred by sixty seven करना है। तो आप इसको nine hundred by three hundred भी कर सकते हैं, वो बेस्ट साइज़ रहेगा। तो सेम वे जैसे आपने फ़ोटो को रिसाइज़ किया ऐसे ही आपको ये वाले डायमेंशंस में रहकर बच्चे का जो थंब इम्प्रेशन या सिग्नेचर है उसकी फ़ोटो आप इस तरह रिसाइज़ करके रख लीजिए। उसके बाद जब ये दोनों चीज़ें रेडी हो जाएंगी फिर आपको फॉर्म फिल करना है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि जब आप ये फॉर्म फिल कर लेंगे उसके बाद आपको इसे प्रिंट करना है और अपने साथ लेकर जाना है एम्बेसी में। तो यहाँ से हम प्रोसीड पर क्लिक करेंगे।
यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं। सबसे पहले कि आपको सारा फॉर्म ब्लॉक लेटर्स में भरना है, यानी बड़े अक्षरों में भरना है। दूसरा है कि अगर बच्चा जो अठारह साल से नीचे है, इन that case बच्चे का जो बच्चा साइन नहीं कर सकता उसका आप लेफ़्ट थंब इम्प्रेशन लेकर वो अपलोड करना है। पेरेंट्स को बच्चे के बिहाफ पे साइन नहीं करने हैं, बच्चे का थंब इम्प्रेशन चलेगा। अगर बच्चा बड़ा है, थोड़ा साइन कर सकता है, अठारह साल से नीचे है तो उसके साइन लगेंगे। फॉर्म दो पार्ट्स में है, पार्ट ए और पार्ट बी में है। तो जब ये दोनों पार्ट फिल हो जाते हैं फिर आप इसको प्रिंट कर सकते हैं। प्रिंट करके ये आपको एम्बेसी में अपने अपॉइंटमेंट वाले दिन साथ लेकर जाना है। यहाँ पर जो फॉर्म में आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं वो यहाँ पर लिस्ट दी गई है। अगर बच्चा माइनर है तो बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट और copy of Indian passport of parents, parents की Indian Passport की कॉपी और बच्चे की बर्थ सर्टिफिकेट की कॉपी लगेगी। अगर पेरेंट्स डाइवोर्स्ड हैं तो बच्चे की कस्टडी किसके पास है वो भी यहाँ पर आपको अपलोड करना पड़ेगा डॉक्यूमेंट। यहाँ पर अगेन आपको फ़ोटो की, एप्लीकेंट की फ़ोटो की और सिग्नेचर या थंब इम्प्रेशन की जो साइज़ है वो बताए हुए हैं। ये सेम है जो मैंने पहले बताया। उसके बाद आपको इस बॉक्स पर टिक करना है, फिर एक्सेप्ट करना है। तो यहाँ पर आपको ये जो नंबर्स दिखाई दे रहे हैं ये सेम टू सेम एंटर करने हैं। आप ये फर्स्ट टाइम फिल कर रहे हैं तो आपको फिल न्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करना है। लेकिन अगर आपने पहले ये फिल किया था और बीच में आपने इसको सेव करके छोड़ दिया था तो आप यहाँ पर कंप्लीट पार्शियली फिल्ड एप्लीकेशन पर क्लिक करके जो आपका फॉर्म रहता है वो आप उसको फिल कर सकते हैं। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि आप न्यू एप्लीकेशन कैसे फिल कर सकते हैं। तो हमें न्यू फिल न्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करना है। सबसे पहले यहाँ हमें कंट्री सेलेक्ट करनी है जहाँ पर आप ओ सी आई अप्लाई करोगे। तो पोर्चुगाल में, फिर लिस्बन, यहाँ पर बच्चे का नाम, यहाँ पर बच्चे का सरनेम, फिर गिवन नेम, जैसे सेम टू सेम जैसे पासपोर्ट में दिया गया है वैसे ही लिखना है। अगर बच्चे का नाम और सरनेम गिवन नेम के सामने लिखे हुए हैं पासपोर्ट पे तो सेम टू सेम लिखना है। अगर बच्चे का सरनेम अलग से दिया गया है और फर्स्ट नेम अलग से दिया गया है पासपोर्ट पे तो वैसे ही एंटर करना है सरनेम।
और गिवन नेम। फिर जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल या फीमेल। फिर डेट ऑफ बर्थ यहाँ से आपको सिलेक्ट करनी है। उसके बाद आपको कंट्री ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है। अगर बच्चा पोर्चुगाल में बॉर्न हुआ है तो पोर्चुगाल सेलेक्ट करना है। फिर प्लेस ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है, अगर लिस्बन में है तो लिस्बन सेलेक्ट करना है। ये सारी डिटेल बच्चे के पासपोर्ट पर होंगी। तो अगर बच्चा लिस्बन में बॉर्न है, समटाइम लिस्बन फिर कॉमा और पोर्चुगाल लिखा होता है तो वो नहीं करना आपको, सिर्फ अगर लिस्बन है तो लिस्बन ही लिखना है। लेकिन ध्यान रखिए इसे आपको कैपिटल लेटर्स में ही फिल करना है। स्टार्टिंग में जैसे उन्होंने लिखा था कि पूरा फॉर्म आपको कैपिटल लेटर्स में ही फिल करना है। उसके बाद आपको बच्चे की करंट नेशनैलिटी, अगर बच्चा अभी पोर्चुगीज़ हो गया है तो पोर्चुगाल। नेशनल आईडी नंबर ये आप इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं। विजिबल मार्क, अगर बच्चे के बॉडी पर कोई मार्क है, बर्थ मार्क है, तो वो आप यहाँ लिख सकते हैं। कोई मॉल है कहीं पर, फॉर एग्जांपल शोल्डर पे मॉल है तो आप लिख सकते हैं मॉल ऑन the shoulder. अगर कोई मार्क नहीं है बच्चे को तो आप नन लिख सकते हो कि कुछ भी नहीं है। उसके बाद ये प्लस के निशान पर आपको क्लिक करना है। यहाँ आपको बच्चे के नए पासपोर्ट की डिटेल्स देनी है। ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है क्योंकि यहाँ पर लिखा नहीं कि नए पासपोर्ट की डिटेल देनी है, यहाँ जो Indian Passport पासपोर्ट था उसकी डिटेल देनी है। तो आपको यहाँ पर सिर्फ बच्चे के नए पासपोर्ट डिटेल देनी है, जो बच्चे का पोर्चुगीज़ पासपोर्ट है उसकी डिटेल आपको यहाँ देनी है। बच्चे का पासपोर्ट नंबर, उसके बाद डेट ऑफ इशू यहाँ पर आपको एंटर करना है, कौन सी डेट को इशू हुआ था। फिर आपको यहाँ पर एक्सपायरी डेट एंटर करनी है। यहाँ से आप ईयर सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ से आपको मंथ सेलेक्ट करना है, कोई भी डेट जो भी पासपोर्ट है पर है वो आपको एंटर करनी है। फिर यहाँ पर आपको प्लेस ऑफ इशू एंटर करना है, तो वो आपके पासपोर्ट पर होगा। पोर्चुगीज़ पासपोर्ट पर ऐसा कुछ लिखा नहीं होता कि कहाँ से इशू हुआ है, तो इसके लिए आप सीधा पोर्चुगाल लिख सकते हो। और प्रीवियस पासपोर्ट नंबर, अगर बच्चे के पास पहले कोई पासपोर्ट था पोर्चुगीज़ तो उसका नंबर देना है। अगर ये बच्चे का फर्स्ट पासपोर्ट है तो आप इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं। फिर आपको यहाँ से दूसरा फॉर्म फिल ओपन करना है। यहाँ पर बच्चे के फादर का नाम आपको एंटर करना है, पूरा नाम एंटर करना है फादर का। उसके बाद फादर की नेशनैलिटी, अगर इंडियन है तो India. फादर का प्रोफेशन, अगर यहाँ पर पोर्चुगाल में फादर कोई प्राइवेट जॉब कर रहा है तो आप उसको प्राइवेट सर्विस लिख सकते हैं। फार्मर है तो फार्मर, डॉक्टर, जो भी प्रोफेशन है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर किसी शॉप पर काम करते हैं कुछ तो आप प्राइवेट सर्विस लिख सकते हैं। और उसके बाद मदर का पूरा नाम, फिर मदर की नेशनैलिटी जो भी है वो आपको यहाँ पर लिखनी है। उसके बाद मदर का प्रोफेशन वो भी आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है।
उसके बाद relation with the root Indian, तो बच्चे का जो रिलेशन है वो India से क्यों है, कैसे है, तो फादर से है, फादर इंडियन है तो आपको फादर सेलेक्ट करना है। अगर बच्चे की मदर इंडियन है तो मदर सेलेक्ट करनी है। अगर दोनों इंडियन हैं तो आप फादर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो उसके बाद आ, अगर ग्रैंड पेरेंट्स में से कोई है तो यहाँ से आप वो सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपने नेक्स्ट फॉर्म अभी फिल नहीं करना तो आप सेव एंड एग्ज़िट पर क्लिक कर सकते हैं। तो एग्ज़िट करने के टाइम पर आपको एक एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर शो हो जाएगा। वो एप्लीकेशन नंबर आपको कॉपी करके कहीं पे रख लेना है, क्योंकि जब आपको दोबारा फिर से ये फॉर्म जो रहता है वो आपको फिल करना है, वो नंबर आपको चाहिए, तो वो नंबर आप सेव करके रख लीजिए। लेकिन अगर आपको इसके बाद अभी फॉर्म फिल करना है तो सेव एंड कंटिन्यू पर आप क्लिक कर सकते हैं, फिर भी आपको जो एप्लीकेशन नंबर है वो शो हो जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पर ये जो है ये आपकी टेम्परेरी एप्लीकेशन आईडी है, इसको आप कॉपी करके पेस्ट करके रख लीजिए। जब आपको दोबारा ये फॉर्म फिर से फिल करना है जो बचा हुआ है तो आपको यही आईडी डालकर इसको फिल करना पड़ेगा। अदरवाइज़ अगर आप ये आईडी कॉपी करके नहीं रखते तो आपको ये पूरा फॉर्म दोबारा से फिल करना पड़ेगा। तो ये आईडी आप कॉपी करके रख लीजिए। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अगर कुछ गलत है फॉर्म में या कुछ मिसिंग है तो आपको ऐसे रेड लाइन में लिखा आएगा। सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट आपको अपना जो पोर्चुगल का एड्रेस है वो एंटर करना है। जो पिन कोड है वो आपको यहाँ लिखना है। पोस्ट कोड नॉर्मली ऐसे हाइफन के साथ एक्सेप्ट नहीं करते हैं, तो अगर आपको एप्लीकेशन कंप्लीट करनी है आपको ये हाइफन हटाना पड़ेगा। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर देना है, यहाँ पर आपको अपना लैंडलाइन टेलीफोन नंबर देना है। लेकिन अगर आपके पास लैंडलाइन नहीं है तो आप अपना मोबाइल नंबर ही यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। जो आपको अपना मोबाइल नंबर देना है उसके आगे आपको पोस्ट कोड ज़रूर लगाना है, जैसे यहाँ पर बोला गया है। फिर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अभी तक जो भी आपने फिल किया वो आपको ऐसे एक फॉर्म में दिख जाएगा। आपको ये सारा केयरफुली चेक करना है। अगर कोई मिस्टेक है तो आपको मॉडिफाई पर क्लिक करके उसको करेक्ट करना है। अगर सब कुछ ठीक है तो आपको सबमिट पर क्लिक करना है।
टेम्परेरी एप्लीकेशन आईडी और जो आपका फ़ाइल रेफरेंस नंबर है, ये दोनों आपको सेव करके रखने हैं। तो ऐसे हम ये फॉर्म का जो पार्ट ए है वो कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद after uploading photo and signature you will be redirected to fill the part B. तो ऐसे हमारा पार्ट ए कंप्लीट हो गया। उसके बाद हमें बच्चे की फ़ोटो और साइन या थंब इम्प्रेशन अपलोड करना है। फिर हमें पार्ट बी फिल करना है। तो यहाँ पर आपको फिर से रिमाइंड करवाया गया है कि जो फाइल है उसका ये साइज़ होना चाहिए और पाँच सौ के बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और इसका जो फॉर्मेट है वो जे पी जी और जे पी जी में ही होना चाहिए। तो वो कैसे आप चेक कर सकते हैं कि कौन सा फॉर्मेट है? तो अगर इसका फॉर्मेट डिफरेंट है आपके पास तो आपको इसे जे पी जी में कन्वर्ट करना है। वो आप कैसे कर सकते हैं? कोई भी आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं कोई भी साइट, जैसे कन्वर्ट टू जे पी ई जे। तो ऐसे आपको काफ़ी सारी वेबसाइट मिल जाती हैं जहाँ से आप कन्वर्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम फर्स्ट वाली ओपन करेंगे साइट। तो फ़ोटो आप यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप करके इसका आप जो है साइज़ और इसका जो फॉर्मेट है वो आप चेंज कर सकते हैं। जो पहले मैंने आपको वेबसाइट बताई थी उस पर भी आप ये चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आपके पास इमेज और फ़ोटो दोनों रेडी हैं तो आपको yes I am ready with the image आप इस पर क्लिक करना है। अगर नहीं है तो आप इसको एग्ज़िट now कर सकते हैं, लेकिन एग्ज़िट करने से पहले आप इसका फ़ाइल नंबर और टेम्प्रेरी जो इसका एप्लीकेशन आईडी है वो भी आप सेव करके रख लीजिए। तो अगर आप रेडी हैं, हम क्लिक करेंगे yes I am ready with the image. फिर यहाँ पर आपको जो है फ़ोटो अपलोड करनी है और बच्चे का साइन या थंब इम्प्रेशन अपलोड करना है। जैसे कि इन्होंने बताया हुआ है कि पाँच सौ के बी से ज़्यादा फ़ाइल साइज़ नहीं होना चाहिए। तो अगर फ़ोटोज़ जो आप अपलोड करने वाले हैं उसका साइज़ पाँच सौ के बी से ज़्यादा है तो आपको अपनी जो फ़ोटोज़ हैं उसको कंप्रेस करना पड़ेगा। आप कैसे कंप्रेस कर सकते हैं? हमारे पास एक वेबसाइट है गूगल पे, टाइनी पी एन जी करके एक वेबसाइट है। तो आप उस फ़ोटो को यहाँ पर अपलोड कीजिए। अपलोड करने के बाद यहाँ पर उसके बाद ये कंप्रेस हो जाएगी, फिर उसका साइज़ कम हो जाएगा इमेज का। तो आप इसको डाउनलोड करके कम साइज़ वाली फ़ोटो को आप अपलोड करिए।
तो यहाँ पर आपको बच्चे की फ़ोटो और यहाँ पर बच्चे का थंब इम्प्रेशन या सिग्नेचर जो है वो आपको अपलोड करने हैं। डॉक्यूमेंट्स अपलोड होने के बाद आपको ये नोटिफिकेशन आएगा कि आपका जो पार्ट ए है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया है। तो अगर आप ये फ़ोटोज़ दोबारा से अपलोड करना चाहते हैं तो I want to upload again पर क्लिक करना है। अगर आपने जो अपलोड किया है वो बिल्कुल ठीक है तो आप I have uploaded successfully second option पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट शो होती है। तो इनमें से जो भी डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने हैं वो आप रेडी रखिए। उसके बाद आपको प्रोसीड टू पार्ट बी पर क्लिक करना है। फिर आपको ये सब क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। बच्चे के केस में ज़्यादातर जो इनके आंसर है वो नो ही है, लेकिन फिर भी आप इनको एक बार पढ़कर ही यस या नो में आंसर करिए। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि अगर आपने या आपके किसी फैमिली मेम्बर ने O C I card पहले रजिस्टर किया है, यस या नो। अगर नो है तो नो, अगर पहले किया हुआ है पेरेंट्स ने या किसी ने फैमिली में से तो यस करके नेम और रिलेशनशिप बताना है और फिर उनका रेफरेंस नंबर देना है। तो डेट भी बतानी है कि कब अप्लाई किया था, कहाँ अप्लाई किया था, ये ग्रांट हुआ या not granted है। उसके बाद अगर कोई और फैमिली मेम्बर के पास भी है तो ऐड मेंबर करना करके दूसरे मेंबर का डिटेल भी देनी है। और अगर नहीं किसी ने किया तो आप इसको नो कर सकते हैं। तो ऐसे ही आपको सारे क्वेश्चन रीड करके यस या नो में आंसर करना है। इन सब के आंसर देने के बाद आपको यहाँ प्लस के बटन पर क्लिक करना है। फिर यहाँ आपको बताना है कि कौन से मेथड से आपको जो है नेशनैलिटी मिली थी, तो बाय बर्थ है या रजिस्ट्रेशन हुआ है, या अगर आपका बच्चा यहाँ पर बॉर्न है उसकी सर्टिफिकेट पर जो उसका नेशनैलिटी का सर्टिफिकेट है उस पर लिखा होता है कि उसको जो नेशनैलिटी है वो कैसे मिली है। ज़्यादातर केसेस में नेचुरलाइजेशन लिखा होता है। तो कौन सी डेट को मिली थी वो भी आपको यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद आपको और डिटेल्स देनी है। आपको बच्चे की पिछली नेशनैलिटी बतानी है, पहले वो इंडियन था। फिर बच्चे के पासपोर्ट नंबर लिखना है। फिर आपको बताना है कि बच्चे का जो है कोई रिलेटिव है India में, अगर नहीं है तो नो, अगर है तो यस करके, अगर नहीं है तो नो, अगर है तो यस पर क्लिक करके आपको उसकी डिटेल्स देनी है। या अगर ग्रैंड पेरेंट्स है फॉर एग्जांपल वहाँ पर, तो आपको ग्रैंड पेरेंट्स की डिटेल यहाँ पर देनी है, दादू का नाम, फिर एड्रेस और रिलेशनशिप, ग्रैंडफादर या ग्रैंडसन। फिर आपको एज बतानी है। उसके बाद आपको एक और मेंबर ऐड करना है, जैसे ग्रैंड मदर ऐड कर सकते हैं। बच्चे का कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड है, इस केस में नो ही आता है। उसके बाद आपको इसे सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन आता है कि आपके जो फॉर्म के पार्ट ए एंड बी है ऑनलाइन O C I registration के लिए वो कंप्लीट हो गया है। ये कंप्लीट होने के बाद आपको जो है डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं, अदरवाइज़ आपकी जो एप्लीकेशन है वो वैलिड कंसीडर नहीं होगी। तो हमें अपलोड डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करके डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। यहाँ पर हमें सेलेक्ट करना है कि हम क्या अपलोड करने वाले हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आपको बच्चे का करंट पासपोर्ट, जो नया पोर्चुगीज़ पासपोर्ट है वो अपलोड करना है, तो आपको करंट पासपोर्ट सेलेक्ट करके अपलोड करना है। लेकिन यहाँ पर हमें सिर्फ पासपोर्ट ही अपलोड नहीं करना है, क्योंकि एम्बेसी वाले एक डॉक्यूमेंट से अग्री नहीं करते। मांगा तो यहाँ पर सिर्फ करंट पासपोर्ट ही है, लेकिन उन्होंने यहाँ पर बोला है कि पूरे के पूरे डॉक्यूमेंट, सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट, आप जो भी उनको कॉपी देने वाले हो, बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट की कॉपी, बच्चे के पोर्चुगीज़ पासपोर्ट की कॉपी, कर्ताओं दसीदाताओं की कॉपी, पेरेंट्स के पासपोर्ट की कॉपी, और किसी केस में वो पेरेंट्स का मैरिज सर्टिफिकेट भी मांग लेते हैं। अगर बच्चे के पास Indian Passport पहले नहीं था, वो डायरेक्टली O C I के लिए आ रहा है, तो एक डेक्लारेशन है, उसका लिंक तो मुझे कहीं मिला नहीं, लेकिन वो एम्बेसी में आपको देते हैं। अगर आप वहाँ जाते हैं वो आपको एफिडेविट देने के लिए बोलते हैं, तो वहाँ से वो आपको एफिडेविट देते हैं, वो आप वहीं पर फिल करके उनको दे सकते हैं, उसे अपलोड करने की ज़रूरत तो शायद नहीं है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट, जो भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स आप आप उनको देने वाले हैं, वो सारे एक पी डी एफ फाइल में डालकर आपको अपलोड करने हैं। और इसकी एक रिक्वायरमेंट भी है कि जो आप डॉक्यूमेंट अपलोड करने वाले हैं वो वन थाउजेंड के बी से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। तो ये एक छोटा सा इशू आता है। आप जो भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट लगाने वाले हैं उसको सबसे पहले आपको एक पी डी एफ में कन्वर्ट करना है। इसके लिए भी आप गूगल का यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आप कर सकते हैं images to P D F combine. तो यहाँ से आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं वेबसाइट। फॉर एग्ज़ाम्पल हम ये वाली कर लेते हैं।
यहाँ पर आपको अपलोड फाइल्स क्लिक करना है या ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। तो ये सारे आप फाइल्स इधर ड्रॉप करते जाइए। बच्चे के जो भी मैंने बोला बर्थ सर्टिफिकेट, करता हूँ दसी देता हूँ, पासपोर्ट, पेरेंट्स के डॉक्यूमेंट्स, बर्थ सर्टिफिकेट, ये सारे डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर ड्रॉप करके उसके बाद आपको कंबाइन करने हैं। तो ये एक पी डी एफ में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो वो पी डी एफ फाइल आपको लेकर उसको कंप्रेस करना है। तो वो पी डी एफ फाइल का जो साइज़ आपको कम करना है, वो उसको कंप्रेस कैसे करना है वो भी आप गूगल की हेल्प से कर सकते हैं। कंप्रेस पी डी एफ ऑनलाइन, तो यहाँ से आपको कुछ वेबसाइट्स मिल जाएंगी। तो यहाँ से आप चूज़ फाइल सेलेक्ट करके फ़ाइल सेलेक्ट कर लीजिए, आपको कौन सी फ़ाइल कंप्रेस करनी है। तो उसको आप कंप्रेस करके उसका साइज़ कम हो जाता है। तो फाइल का जो साइज़ है वन थाउजेंड के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उसके बाद आपको चूज़ फाइल पर क्लिक करके फ़ाइल अपलोड कर देनी है। डॉक्यूमेंट अपलोड होने के बाद अगर आपको दोबारा से फिर से वो डॉक्यूमेंट अपलोड करना है तो आपको री अपलोड पर क्लिक करना है। और अगर आपको और भी डॉक्यूमेंट ऐड करने हैं तो आप सेलेक्ट डॉक्यूमेंट पर क्लिक करके और ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। एंड डॉक्यूमेंट अपलोड होने के बाद आपको फाइनल सबमिट पर क्लिक करना है। उसके बाद आप अपनी जो एप्लीकेशन है उसको प्रिंट कर सकते हैं और प्रिंट करके इसे अपने आप साथ लेके जाना है। जो मैंने पहले डॉक्यूमेंट बताए, आपके बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट, ये वाला एप्लीकेशन फॉर्म, बच्चे का करता हूँ दसी देता हूँ, पासपोर्ट, पेरेंट्स के पासपोर्ट और पेरेंट्स के रेजिडेंस कार्ड्स, पेरेंट्स का मैरिज सर्टिफिकेट, बच्चे का जो बर्थ सर्टिफिकेट है वो ट्रांसलेट करवा के नोटरी करवाना है। अगर आपको ट्रांसलेट नहीं करवाना तो आप सिविल रजिस्टरों में से एक इंटरनेशनल बर्थ सर्टिफिकेट मिलता है, आप वो ले सकते हैं, वो इंग्लिश में होता है।
तो वो आपको ट्वेंटी यूरो में वो इंटरनेशनल सर्टिफिकेट दे देते हैं। तो ये सारे डॉक्यूमेंट आपको पी डी एफ में यहाँ पर अपलोड करने हैं, प्लस ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट आपको कॉपी करके साथ लेके जाने हैं विद ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स। तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और उनकी कॉपी आपको साथ लेके जानी है और वही डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर अपलोड करने हैं। कोई डॉक्यूमेंट एक्स्ट्रा अपलोड हो जाए उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कोई डॉक्यूमेंट कम नहीं होना चाहिए, अदरवाइज़ आपको फिर दो वीक के बाद अपॉइंटमेंट लेकर जाना पड़ेगा। उसके बाद आपको O C I घर आने के लिए इसका जो टोटल प्रोसेस है वो वन मंथ होता है। वहाँ जाने के टाइम पर आपको जो सिक्योरिटी गार्ड है वो आपको पूछता है क्या किस चीज़ की अपॉइंटमेंट है, तो आप जब उनको O C I बताते हैं वो आपको एक एनवेलप देता है। एनवेलप पर आपको बच्चे का पासपोर्ट नंबर, फिर बच्चे का नाम और आपके घर का एड्रेस जहाँ पर आप O C I receive करना चाहते हैं वो एड्रेस वहाँ पर देना है। वही आपको काउंटर पर सबमिट भी करना है एनवेलप। तो जो O C I है वो उसी एनवेलप में आपको पोस्ट होकर आती है। तो मेक श्योर करिए जो आप एड्रेस दे रहे हैं वो करेक्ट हो और वहीं से आप O C I collect कर सकते हैं। और जो इसकी फ़ीस है वो अराउंड टू हंड्रेड फिफ्टी है।
इस प्रोसेस के रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो को आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिए। अगर आपने अभी तक भी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, अदरवाइज़ आप बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिस कर लेंगे। मेरी और भी बहुत सारी वीडियोस हैं जो आपने मे भी अभी तक नहीं देखी, तो प्लीज़ आप मेरे चैनल पर जाकर वीडियोस पर क्लिक करके वो सारी वीडियोस देख लीजिए।